मुंबई के अगले Mayor को लेकर Suspense अभी तक बरकरार है। Congress ने साफ किया है कि वो Shiv Sena का समर्थन नहीं करेगी। मुंबई Congress के अध्यक्ष संजय निरुपम के मुताबिक इस मामले में Shiv Sena दुष्प्रचार कर रही है। संजय निरुपम ने कहा है कि Congress Shiv Sena को सांप्रदायिक पार्टी मानती है और इसलिए वो उसका साथ नहीं देगी।
कि महा महापौर के चुनाव में, डिप्टी डिप्टी Mayor के चुनाव में Congress पार्टी Shiv Sena के साथ नहीं जा रही। जो बार बार इस प्रकार का दुष्प्रचार किया जा रहा है वो गलत है।
महाराष्ट्र में अंदर खाने चल रहे जोड़ तोड़ से यूपी के मुस्लिम वोटर सदमे में हैं। यूपी चुनाव के कल इस क्रिटिकल स्टेज पर मुस्लिम वोटर्स को सदमा लगा है, क्योंकि मुंबई Congress में Shiv Sena से बातचीत कर रही है ताकि BMC में मिलकर राज चलाया जाए। मुंबई के Congress नेता गुरुदास कामत इसका विरोध कर रहे हैं, लेकिन राहुल गांधी कामत की बात नहीं सुन रहे हैं। इस पर राजनीतिक प्रेक्षकों का कहना है और उन्होंने सवाल खड़े किए हैं और वो पूछ रहे हैं कि अब यूपी में अखिलेश Congress के साथ मिलकर कैसे मुस्लिम से वोट मांगेगी? क्यों, क्या यूपी में मुस्लिम वोटर्स अब मायावती का साथ देंगे? उत्तर प्रदेश के ग्यारह जिलों की इक्यावन सीटों पर कल मतदान होगा। विधानसभा चुनाव के पांचवें चरण में कल जिन जिलों में वोटिंग होगी उनमें Congress उपाध्यक्ष राहुल गांधी के संसदीय क्षेत्र अमेठी भी शामिल है। इस चरण में बलरामपुर, गोंडा, फैजाबाद, अंबेडकर नगर, बहराइच, श्रावस्ती, सिद्धार्थनगर, बस्ती, संत कबीर नगर, अमेठी, सुल्तानपुर जिलों की इक्यावन सीटों पर कल मतदान होगा। इस चरण में छियानवे लाख महिलाओं समेत करीब एक करोड़ चौरासी लाख मतदाता अपने मताधिकार का इस्तेमाल करेंगे। अंबेडकर नगर सीट के अलापुर सीट पर एस पी प्रत्याशी चंद्रशेखर कनौजिया की मृत्यु की वजह से चुनाव आयोग ने वहां का चुनाव स्थगित कर दिया है। अब इस सीट के लिए आगामी नौ मार्च को वोट डाले जाएंगे। पांचवें चरण के चुनाव में अमेठी सीट से एस पी के टिकट पर सरकार के विवादास्पद मंत्री गायत्री प्रजापति के साथ साथ Congress उम्मीदवार अमिता सिंह और बीजेपी प्रत्याशी गरिमा सिंह की प्रतिष्ठा भी दांव पर लगी है। इसके अलावा राज्य सरकार के मंत्री एस पी यादव, विनोद कुमार सिंह उर्फ पंडित सिंह, तेज नारायण पांडे उर्फ पवन पांडे और बी एस पी के प्रदेश अध्यक्ष रामअचल राजभर की सियासी हैसियत का भी अंदाजा इस चरण में लग जाएगा। यूपी में कल पांचवें चरण का मतदान होना है। इसके बाद चार और आठ मार्च को छठे और सातवें चरण के लिए वोट डाले जाएंगे। सियासी रण में आज भी दिग्गजों की रैलियां हैं। सी एम अखिलेश यादव आज सात रैलियां करेंगे। महाराजगंज, कुशीनगर जिलों में सी एम अखिलेश एस पी के उम्मीदवारों के लिए वोट मांगेंगे। बी एस पी अध्यक्ष मायावती बलिया और गोरखपुर में चुनावी रैलियां करेंगे। वहीं बी जे पी अध्यक्ष अमित शाह भी आज पांच चुनावी रैलियां करेंगे। अमित शाह महाराजगंज, आजमगढ़ और जौनपुर में रैलियां करेंगे। वहीं केंद्रीय गृह मंत्री राजनाथ सिंह कुशीनगर, देवरिया, बलिया और गाजीपुर में रैली करेंगे। केंद्रीय मंत्री उमा भारती गोरखपुर में चुनावी सभाएं करेंगी। स्मृति ईरानी महाराजगंज, जौनपुर और चंदौली में चुनावी सभाएं करेंगे। वहीं आर जे डी अध्यक्ष लालू प्रसाद यादव देवरिया जिले की एस पी Congress गठबंधन के पक्ष में रैली करेंगे। यूपी Congress प्रदेश अध्यक्ष राज बब्बर देवरिया और गोरखपुर में चुनावी सभाएं करेंगे। वाराणसी में आठ मार्च को आखिरी चरण के मतदान होगा। पीएम मोदी के संसदीय क्षेत्र होने के चलते वाराणसी पर सभी दलों की नजरें हैं। केंद्रीय गृह मंत्री राजनाथ सिंह आज वाराणसी में प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे। यूपी बीजेपी प्रभारी ओम माथुर आज वाराणसी पहुंचेंगे। ओम माथुर अट्ठाईस फरवरी तक वाराणसी में बीजेपी का चुनाव प्रचार करेंगे और समीक्षा भी करेंगे। केंद्रीय मंत्री भी आज वाराणसी जाएंगे। बी एस पी नेता अफजाल अंसारी की आज वाराणसी में तीन चुनावी सभाएं हैं। वाराणसी में मतदान के लिए लोगों को जागरूक करने के लिए महिलाएं कैंडल मार्च निकालेंगी। आठ मार्च को मतदान है और उसी दिन अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस भी है। वाराणसी में जन अधिकार मंच के राष्ट्रीय अध्यक्ष बाबू सिंह कुशवाहा रोहनिया विधानसभा में जनसभा करेंगे।
भारतीय जनता पार्टी ने जो अपनी व्यूह रचना बनाई थी उसकी सफलता है और मैं ये कह सकता हूं लगभग आधे चुनाव आज संपन्न हो गए। भारतीय जनता पार्टी बहुमत ही नहीं प्रचंड बहुमत की ओर आगे बढ़ रही है।
चुनावी मौसम में सियासतदानों के जहरीले बयानों पर चुनाव आयोग ने कड़ा ऐतराज जताया है। चुनाव आयोग ने सभी राजनीतिक दलों के नेताओं से प्रचार के दौरान धार्मिक भावनाएं भड़काने वाले बयान नहीं देने के लिए कहा है। चुनाव आयोग ने कहा है कि अगर भड़काऊ बयानों पर सियासी दल रोक नहीं लगाएंगे तो दोषियों के खिलाफ कड़ी कार्रवाई की जाएगी। चुनाव आयोग ने सियासी दलों को लिखे खत में चुनाव प्रचार के दौरान संयम बरतने के लिए कहा है। आयोग ने कहा है कि ऐसे बयान ना दिए जाएं जिससे जाति, धर्म, भाषा या दूसरे आधारों पर अलग अलग पक्ष प्रभावित हों और समाज की आंतरिक शांति भी भंग हो। साथ ही चुनाव आयोग ने कहा है कि जानबूझकर कुछ बयान ऐसी जगहों से दिए जा रहे हैं जहां आदर्श आचार संहिता लागू नहीं है। चुनाव आयोग ने सुप्रीम कोर्ट के उस आदेश का भी हवाला दिया जिसमें धर्म और जाति से चुनाव प्रचार को जोड़ने के लिए मना किया गया था। लखनऊ में गरीब नवाज फाउंडेशन के अध्यक्ष मौलाना अंसार रजा ने मुस्लिम से बी एस पी को वोट देने की अपील की है। अंसार रजा ने एस पी और बी जे पी पर हमला बोलते हुए कहा है कि दोनों पार्टियां मुसलमानों के धोखा दे चुकी हैं, इसलिए मुसलमान अपना वोट अब बी एस पी को दें।
बात जानना चाहते हैं जो उन्होंने अपनी स्पीच में कहा कि कुछ लोग साइकिल के सिंबल पर चुनाव लड़ रहे हैं, ये वो लोग हैं जिन्होंने हमारे और नेताजी के दरमियान झगड़ा करवाया, ऐसे लोगों को सबक सिखाना है, ये उन्होंने अपनी स्पीच में कहा। तो मैं उनसे ये जानना चाहता हूं कि जब आप, जाहिर सी बात है कि उनका इशारा शिवपाल जी की तरफ था, मैं उनसे ये जानना चाहता हूं कि जब आप शिवपाल को वोट देने से मना कर रहे हैं तो आप किसको वोट दिलवाना चाहते हैं? हमारे पास जो रिपोर्ट है, अगर आप प्रूफ कहेंगे तो हम प्रूफ दे देंगे कि अखिलेश यादव ने बीजेपी को वोट दिया है।
नरेंद्र मोदी के संसदीय क्षेत्र में भी मुस्लिम संगठन खुलकर बहुजन समाज पार्टी के समर्थन में आ गए हैं। दिल्ली के मुत्तहिदा मुल्ली मिल्ली मजलिस के बैनर तले स्थानीय मुस्लिम संगठन ने मायावती को समर्थन देते हुए एस पी पर निशाना साधा। एस पी के सबसे बड़े मुस्लिम चेहरे आजम खान को मुसलमानों को धोखा देने वाला बताया। दिल्ली से आए मिल्ली मजलिस के मुफ्ती एजाज अरशद कासमी ने पांच साल सूबे में हुए दंगों के तौर पर सीधे तौर पर एस पी को कटघरे में खड़ा किया और कहा कि मुस्लिम्स को अमन चैन चाहिए, ना कि लैपटॉप और स्मार्टफोन।
और मुसलमान भी इस बात का फैसला करने जा रहा है कि अब वो किसी का बंधुआ मजदूर नहीं है, वो किसी के पीछे जाने वाला नहीं है। जो उनके लिए काम करेगा मुसलमान उसके साथ खड़ा होगा।
आप क्या अपील कर रहे हैं और आपके साथ कितने संगठन हैं?
हमारे साथ मुल्क के ज़्यादातर जो उलमाए हक, जो उलमा काउंसिल और जितने इमाम एसोसिएशन हैं, सब एक साथ खड़े हुए हैं। और सबका आपने देखा होगा प्रेस कॉन्फ्रेंस कर करके अपने एरिया से, अपने शहर से सब लोगों ने लब्बैक कहा है।
यूपी सरकार की समाजवादी एम्बुलेंस पर चुनाव के दौरान अब समाजवादी शब्द नहीं दिखेगा। यूपी के मुख्य चुनाव अधिकारी ने राज्य के मुख्य सचिव को एम्बुलेंस पर लिखे समाजवादी शब्द को ढक करने के निर्देश दिए हैं। ये निर्देश बीजेपी नेता जेएस जे पी एस राठौर की शिकायत पर जारी किया गया। बीजेपी नेता ने शिकायत दर्ज कराई थी कि सरकारी पैसे से चलने वाली एम्बुलेंस के जरिए यूपी में समाजवादी पार्टी का प्रचार किया जा रहा है और ये चुनावी आचार संहिता का उल्लंघन है। दो मार्च को Congress पार्टी उत्तराखंड में हुए विधानसभा चुनाव की समीक्षा करेगी। Congress पार्टी के प्रदेश प्रवक्ता मथुरा प्रसाद जोशी का कहना है कि इस मीटिंग में पार्टी के सभी प्रत्याशी, जिला अध्यक्ष और संगठन के महामंत्री मौजूद रहेंगे। पार्टी विधानसभा चुनाव की समीक्षा करेगी, जिसमें मुख्यमंत्री हरीश रावत के साथ पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष किशोर उपाध्याय भी मौजूद रहेंगे।
मणिपुर चुनाव में अपनी पहली रैली में पीएम मोदी ने Congress पर जमकर निशाना साधा। इम्फाल में छह बागी गुटों को बंद को पीएम ने Congress के इशारे पर करने के लिए बताया। पीएम ने आरोप लगाया कि मणिपुर सरकार को सत्ता बचाए रखने के लिए दिल्ली में Congress आलाकमान को रिश्वत पहुंचानी पड़ती है। मणिपुर विधानसभा की साठ सीटों पर दो चरण में चार और आठ मार्च को वोटिंग होनी है। उधर पूर्व गृह मंत्री पी चिदम्बरम ने कश्मीर को लेकर विवादित बयान दिया है। हैदराबाद में एक कार्यक्रम के दौरान चिदम्बरम ने कहा कि अगर हालात सुधरे नहीं तो कश्मीर शायद हाथ से निकल जाएगा। सूचना प्रसारण मंत्री वेंकैया नायडू ने चिदम्बरम के बयान की निंदा की है। नायडू ने चिदम्बरम के बयान को हैरान करने वाला और गैर जिम्मेदाराना बताते हुए Congress से माफी सफाई मांगने की बात कही है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज सुबह एक बार फिर रेडियो पर मन की बात करेंगे। ये उनकी उनतीसवीं मन की बात होगी। पीएम इस बार शिक्षा, स्वास्थ्य, योग और स्वच्छ भारत के अलावा कई अहम मुद्दों पर बातचीत कर सकते हैं। यूपी में करप्शन के हाईवे की खबर आपके चैनल इंडिया चौबीस सेवन पर दिखाए जाने के बाद सरकार शासन सिस्टम के खिलाफ लोगों का गुस्सा फूटा है। बागपत में घोटाले के खुलासे के बाद लोग सड़कों पर उतर आए। सड़क बनाने के नाम पर यहां हरे भरे पेड़ काट दिए गए। सड़क के पास बने मकान भी हटवा दिए गए, लेकिन सड़क नहीं बनी। वहीं शामली में भी गांव वाले खासे नाराज हैं। खस्ताहाल सड़क से लोगों को खासी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है। सांस और दमे की तकलीफ से भी लोग गुजर रहे हैं। दिल्ली सहारनपुर यमुनोत्री हाईवे बनाने के नाम पर सात अरब से ज्यादा का घोटाला हुआ। हाईवे बनाने वाली हैदराबाद की कंपनी सेबलिस कंपनी के चारों डायरेक्टर्स अभी तक फरार चल रहे हैं। डायरेक्टर्स के साथ साथ चौदह बैंक अधिकारियों के खिलाफ भी मुकदमा दर्ज किया गया है। यूपी में सड़क बनाने के नाम पर घोटालों का बड़ा खुलासा हुआ है। दिल्ली सहारनपुर यमुनोत्री हाईवे बनाने में सात अरब से ज्यादा का घोटाला किया गया। दिल्ली सहारनपुर यमुनोत्री हाईवे बनाने के लिए दो हज़ार ग्यारह में ठेका दिया गया। यूपी राजमार्ग प्राधिकरण ने हैदराबाद की सेबलिस हाईवे कंपनी को यह ठेका दिया। नौ सौ दिनों के अंदर काम पूरा करना चाहिए था, लेकिन अब तेरह फीसदी तक ही काम हो पाया है। सेबलिस हाईवे कंपनी ने चौदह बैंकों से सात अरब रुपए का लोन लिया था और सात अरब के सड़क घोटाले के खुलासे के बाद सेबलिस कंपनी ने चार डायरेक्टर्स के साथ साथ चौदह बैंक अधिकारियों के खिलाफ लखनऊ में केस दर्ज किया गया है। धोखाधड़ी, गबन समेत कई धाराओं में केस दर्ज किया गया है और लोन देने वाले बैंकों में S B I, I C I C I bank, Oriental bank, Punjab National bank और देना बैंक के नाम शामिल हैं।
यूपी के अलीगढ़ में बीती रात अज्ञात वाहनों की चपेट में आकर बाइक सवार तीन युवकों की मौत हो गई। घटना थाना इगलास के करथला गांव की है। हादसे में मारे गए तीनों युवक पवन, रामहरि और मोहित एक ही परिवार के रहने वाले थे। इनमें से मोहित का नाम के युवक की कल शादी भी होने वाली थी। हादसे के बाद गांव वालों ने सड़क पर जाम लगा दिया। पुलिस ने मौके पर पहुंचकर जाम खुलवाया। पुलिस मामले की जांच में जुटी है।
और रामहरि ये इसी थाना क्षेत्र के निवासी हैं। इनका एक्सीडेंट हो गया। स्पॉट पर निधौली के रहने वाले हैं। तीनों की डेथ हो गई है। एक व्यक्ति की शादी पहली तारीख को, सत्ताईस तारीख को शादी है।
सर किस सर किस किस गाड़ी से एक्सीडेंट हुआ, कुछ जानकारी हो?
अभी गाड़ी की जानकारी नहीं है, हमारी टीमें लगी हुई हैं, शीघ्र ही इस पर।
दिल्ली के रोहिणी अवंतिका इलाके में शनिवार को वॉशिंग मशीन में डूबने से दो बुजुर्ग बच्चों की मौत हो गई। बच्चों की उम्र करीब तीन साल बताई जा रही है। बच्चों की मां वॉशिंग पाउडर लेने बाहर गई थी। उसी दौरान वॉशिंग मशीन में गिर गए दोनों बच्चे। बच्चों की मां को लगा कि कोई बच्चों को उठा कर ले गया, इसलिए वो कई घंटों तक घर से बाहर बच्चों को ढूंढती रही, लेकिन बाद में बच्चे वॉशिंग मशीन के पानी में डूबे हुए मिले। मामले का खुलासा होने के बाद घर में हंगामा मच गया। लाडलों की मौत से मां रो रो कर बुरा हाल है। दिल्ली में गैंगरेप के पांच आरोपियों को पुलिस ने गिरफ्तार किया है। इन सभी पर एक कॉलेज छात्रा से गैंगरेप करने का आरोप लगा है। दिल्ली में एक कॉलेज में पढ़ने वाली छात्रा ने शिकायत की थी कि तीन फरवरी को कॉलेज के एनुअल फंक्शन के बाद उसके दो दोस्तों गौरव और सन्नी ने उसे सचिन नाम के शख्स के साथ फरीदाबाद भेजा और पीड़ित को फरीदाबाद में रोहताश नाम के शख्स के घर ले जाया गया, जहां गौरव, सन्नी, सचिन और रोहताश ने लड़की के साथ गैंगरेप किया। वारदात के बाद विनोद नाम के शख्स को लड़की को दिल्ली लेकर रवाना हो रहा था। विनोद ने भी रास्ते में लड़की के साथ रेप किया। पीड़ित ने अठारह फरवरी को पुलिस में शिकायत दर्ज कराई। जांच में बंटी नाम के शख्स को भी इस मामले में शामिल पाया गया और पुलिस ने गौरव, सन्नी, रोहताश, विनोद और बंटी को गिरफ्तार कर लिया है, लेकिन सचिन अभी तक फरार है। सभी आरोपियों को न्यायिक हिरासत में भेज दिया गया है। उधर पटना में दलित छात्रा के यौन शोषण के मामले में मुख्य आरोपी निखिल प्रियदर्शी की गिरफ्तारी के लिए एस I T बनाई गई है। दानापुर में ए एस पी राजेश कुमार को एस I T का नया प्रमुख बनाया गया। एस I T Nikhil Priyadarshi की गिरफ्तारी के लिए अलग अलग शहरों में गई। निखिल और मामले के दूसरे आरोपी ब्रजेश पांडे की अग्रिम जमानत याचिका पर पटना की निचली अदालत में कल सुनवाई होनी है।
देहरादून में एक निजी अस्पताल पर लापरवाही करने का आरोप लगा है। यही नहीं, मैक्स हॉस्पिटल के हड्डी विशेषज्ञ के खिलाफ लापरवाही का केस भी दर्ज किया गया है। राजपुर थाना के में केस दर्ज किया गया है। फिलहाल जांच जारी है। दरअसल देहरादून के अस्पताल पर लापरवाही और गलत इलाज के आरोप में गढ़वाल मंडल के अपर आयुक्त हरक सिंह रावत ने आरोप लगाया है। हरक सिंह रावत का कहना है कि उन्होंने अपने बेटे के इलाज के लिए इस अस्पताल में छह लाख रुपए तक दिए, लेकिन ऑपरेशन भी किया गया, लेकिन अभी तक उनके बेटे को कोई फायदा नहीं हुआ। अब उन्होंने स्वास्थ्य निदेशालय से हॉस्पिटल पर कार्रवाई करने के लिए पत्र लिखा है। वहीं देहरादून के सी एम ओ का कहना है कि कोई भी गलती पाई गई तो तुरंत कार्रवाई की जाएगी। कैशलेस इकोनॉमी को बढ़ावा देने के मकसद से लॉन्च किए गए भीम ऐप ने नया विश्व रिकॉर्ड बनाया है। नीति आयोग के मुताबिक भीम ऐप को एक करोड़ सत्तर लाख बार डाउनलोड किया गया। पी एम नरेंद्र मोदी ने नोटबंदी के बाद तीस दिसंबर को भीम ऐप लॉन्च किया था। ऐप की सबसे खास बात यह है कि इसे इंटरनेट के न होने पर भी इस्तेमाल किया जा सकता है। प्राइवेट सेक्टर में काम करने वाले कर्मचारियों को सरकार एक और सौगात देने जा रही है। सरकार ने सिफारिश की है कि प्राइवेट सेक्टर में काम कर रहे लोगों को भी केंद्रीय कर्मचारियों की तरह बीस लाख रुपए तक की ग्रेच्युटी मिले। कैबिनेट से प्रस्ताव पास होने के बाद इसे बजट सत्र के अगले हिस्से में संसद में पेश किया जाएगा। फिलहाल प्राइवेट सेक्टर में ज्यादा से ज्यादा दस लाख रुपए तक की ग्रेच्युटी दी जाती है। महंगे स्टेंट बेचने वाले अस्पताल अगर मरीजों के पैसे वापस लौटाते हैं तो उन पर कार्रवाई नहीं की जाएगी। ये बात खुद नेशनल फार्मास्यूटिकल प्राइसिंग अथॉरिटी यानी एन पी पी ए ने की है। एन पी पी ए ने ट्वीट कर इस बात की जानकारी दी कि अगर अस्पताल मरीजों के पैसे लौटा देते हैं तो ये मामला खत्म कर दिया जाएगा, जब तक नई शिकायत नहीं मिलती। पिछले दिनों एन पी पी ए को दो अस्पतालों के खिलाफ महंगे स्टेंट बेचने की शिकायत मिली थी और एन पी पी ए को हरियाणा के रोहतक के ऑक्सीजन अस्पताल और देहरादून के भारत हार्ट इंस्टीट्यूट के खिलाफ महंगे स्टेंट बेचने की शिकायत मिली थी। गूगल ने उबर पर सेल्फ ड्राइविंग कार की टेक्नोलॉजी चुराने का आरोप लगाते हुए मुकदमा ठोका है। गूगल की सेल्फ ड्राइविंग प्रोजेक्ट वेमा दो हज़ार नौ से ड्राइवरलेस व्हीकल पर काम कर रही है। गूगल ने उबर पर अपनी टेक्नोलॉजी को चोरी करने का आरोप लगाया है। अगर आप को अपने देश की सड़कों पर बिना ड्राइवर के कार दौड़ती नजर आए तो चौंकिएगा मत, क्योंकि जल्द ही ऐसी संभावना है कि ऐसी कारें आ सकती हैं। मोटर व्हीकल एक्ट में प्रस्तावित संशोधनों को ध्यान में रखते हुए सरकार ड्राइवर के बिना चलने वाली गाड़ियों की टेस्टिंग के लिए परमिट दे पाएगी। मुकेश अंबानी की कंपनी रिलायंस जियो ने app based taxi service launch करने की खबरों का खंडन किया है। कंपनी ने कहा है कि रिलायंस जियो की ऐप बेस्ड टैक्सी सर्विस शुरू करने की ऐसी कोई भी योजना फिलहाल नहीं है।
दिल्ली के इंदिरा गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर जल्द ही एयर ट्रेन दौड़ेगी। इस एयर ट्रेन को आप आईजीआई एयरपोर्ट का खुद का मेट्रो भी कह सकते हैं। इस मेट्रो के जरिए यात्रियों को एक टर्मिनल से दूसरे टर्मिनल तक जाने में मदद मिलेगी। Instant messaging app WhatsApp digital payment segment में एंट्री करने की तैयारी कर रही है। व्हाट्सएप के आठ साल पूरे होने के मौके पर कंपनी के को फाउंडर ब्रायन एक्टन का कहना है कि उनकी कंपनी अधिक मुनाफे का कारोबार जाने माने डिजिटल पेमेंट सेगमेंट में एंट्री करने का विचार कर रही है। पुणे टेस्ट में करारी हार के बाद टीम इंडिया के कप्तान विराट कोहली ने अपनी ही टीम की आलोचना की है। कोहली ने कहा कि पिछले दो साल में टीम इंडिया ने सबसे खराब बल्लेबाजी की है। पुणे टेस्ट के तीसरे ही दिन ऑस्ट्रेलिया ने भारत को तीन सौ तैंतीस रन से हरा दिया। Film lipstick under my burqa को लेकर विवाद तेज हो गया है। पहले सेंसर बोर्ड ने फिल्म को हरी झंडी देने से मना किया, अब फिल्म के खिलाफ फतवा भी जारी कर दिया गया है। फिल्म निर्माता प्रकाश झा को लेकर मजलिस शूरा ने फतवा जारी किया है।